हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ fruit custard की रेसिपी। ये बहुत ही डिलीशियस लगती है और उससे भी ज़्यादा बहुत ही इजी होती है। बस आपको चाहिए दूध, कस्टर्ड पाउडर, शुगर और बहुत सारे फ्रूट्स, और आपकी रेसिपी बनने के लिए बिल्कुल रेडी है। चलिए इस रेसिपी को बनाते हैं। बट याद रखना, जब भी कस्टर्ड पाउडर ख़रीदोगे ना तो वनीला फ्लेवर की ही ख़रीदना, मैंगो या अलग फ्लेवर की मत खरीदना, उससे स्वाद ना बेकार हो जाता है। यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध के लिए ना फोर टेबल स्पून custard पाउडर लिए। एक्चुअली तीन ही डाली थे, पर तीन मेरे इतने भर भर के डाले थे कि आप फोर टेबल स्पून लेना, ठीक है, नॉर्मल के। और फिर इसमें डाल देंगे हम दूध। दूध आप ना ठंडा यूज़ कर सकते हो, नहीं तो लूक वार्म, एकदम गर्म दूध मत डालना, नहीं तो लम्स बन जाएंगे, ठीक है। अब इस पाउडर को हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे, अच्छे से इसका एक ऐसा पतला पतला बैटर बना लेंगे। और तब तक मैंने क्या किया है, एक लीटर दूध को कढ़ाई पे चढ़ा दिया है गैस के ऊपर, उसे बॉईल करने के लिए। अब यहाँ पे मेरे साथ क्या हुआ था, मेरा दूध था कच्चा, तो मैंने क्या किया, पहले बॉईल कर लिया। तो बॉईल करने के लिए मैंने हाई फ्लेम पे उसमें एक अच्छा सा उबाल आने दिया। अब यहाँ पे गलती क्या हो गई, गर्म दूध में भी मैंने कस्टर्ड डाल दिया था। अब यहाँ पे शुगर कितनी डाली है, तीन से दो चम्मच शुगर डालिएगा। ज़्यादा आप मीठा खाते हो तो चार भी डाल सकते हो एक लीटर के लिए। बट क्या होता है, फ्रूट्स हम सारे मीठे यूज़ करने वाले हैं और दूध को भी गाढ़ा करने से उसमें मिठास आ जाती है, तो ज़्यादा शक्कर ना डालो तो अच्छा है। आप चाहो तो बाद में ऐड कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो, मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दिया था, इसमें बॉईल आने दिया था, बट दूध का टेम्परेचर तो सडनली लो नहीं होगा, वो हाई पे ही था। तो देखिए कस्टर्ड का क्या हो गया, थोड़े से लम्स बन गए थे। Don't worry, अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप एक विस्कस लेना, उसे अच्छे से इसमें ऐसे मतलब हिलाते रहो, हिलाते रहो, हिलाते रहो, सारे लम्स निकल जाएंगे। बट अगर आप कर सकते हो तो क्या करना, पहले दूध को बॉईल कर लेना, उसे फिर लूक वार्म होने देना और फिर ये प्रोसेस करना, ठीक है। अब उस दिन तो जन्माष्टमी थी और मैं बहुत जल्दबाजी में सारी चीज़ें बना रही थी, तो मैंने जल्दी जल्दी में ऐसा ही बना लिया था, बट कोई फ़र्क नहीं पड़ा, बहुत अच्छे से कस्टर्ड जमा था। तो ऐसे भी कर सकते हो, वैसे भी कर सकते हो, जो भी आपको प्रेफरेबल लगे वैसे करना, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, दूध को गाढ़ा करना है हमें कस्टर्ड पाउडर को डालने के बाद, बट ज़्यादा मत करना, कस्टर्ड पाउडर में कॉर्नफ्लावर होता है, वो अपने आप ही गाढ़ा होता जाता है डालने के बाद। अब दो घंटे इसे रेफ्रिजरेटर में नॉर्मल टेम्परेचर पर रख दो और ये देखो जेली जैसा बिल्कुल सेट हो चुका है। अब इसमें आपको जो भी फ्रूट्स पसंद हो वो फ्रूट्स ऐड कर दो। मुझे ग्रेप्स भी डालने थे बट ग्रेप्स मुझे कहीं मिले नहीं, तो मैंने एक बाउल apple, एक बाउल banana, एक बाउल papaya और एक बाउल अनारदाना डाला है। अनारदाना is must, आपको कोई फ्रूट मिले ना मिले अनारदाना तो मिलना ही चाहिए। इसे डालने के बाद जो क्रंच और वो जो स्वाद आएगा ना, वो बहुत ही बढ़िया होता है। चाहो तो ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो। और कुछ नहीं, इसे मिक्स कर दो और गार्निश कर दो, थोड़े से फ्रूट साइड में निकाल के रखना और उससे इसे गार्निश कर देना। और ये हमारा डिलीशियस सा fruit custard बनके बिल्कुल रेडी है। इसके साथ आप आइसक्रीम भी ऐड कर सकते हो, जो चाहे वो ऐड करो और इसे मस्त ठंडा करके खाओ। इस रेसिपी को अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe.